दोस्तों अगर आप क्रतीदेव, देवलीस, मूसा या इसी प्रकार के किसी अन्य फॉंट में टाइपिंग करते हैं जिसमें कुछ special characters जैसे की आधा फ, बड़ा उ या हिंदी में ब्रेकेट साधी बनाने के लिए आपको alt के साथ कुछ numbers भी प्रेस करना होते हैं तो मुझे नहीं लगता कि यह एक बहुती मज़ेदार काम होता है इसमें कई सारे code तो याद रखना ही होते हैं, साथ ही इन्हें बनाने में काफी समय भी बरबाद हो जाता है अगर आप चाहते हैं कि आपको ये code याद न करना पड़े और बिना code याद किये ही आप Hindi typing के special characters बना लें जिससे कि आपका काफी समय भी बच जाए और आपका काम भी आसान हो जाए तो आज की class में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा तरीका जिससे आपको एक course भी याद नहीं करना पड़ेंगे और बिना code याद किये ही आप बहुती अच्छे से Hindi के इन special characters को use भी कर पाएंगे आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आपको टेली, MS Word या MS Excel के केसी भी topic पर वीडियो चाहिए या इन में केसी भी प्रकार का कोई doubt है तो आप नहीं संकोच comment में लिखें आपकी समस्या के समाधान की पूरी कोशेश करूँगा तो आईए बढ़ते हैं आज के topic पर दोस्तों यह तो आप जानते हैं कि special characters जैसे की आधा 4 को type करने के लिए alt के साथ number page से 0182 को type किया जाता है या चंदरबिंदू बनाने के लिए alt के साथ 0161 जैसे code type किये जाते हैं तो बिना code याद किये ही अगर आप special characters को use करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आप key sequence alt is press कर दें इस key sequence को press करने पर आपकी screen पर symbol dialogue box open हो जाएगा दोस्तों अगर आपको ऐसा लगता है कि यह तरीका तो आप पहले से ही जानते थे तो थोड़ा सा रुख जाईए और वीडियो को पूरा देखेगा क्योंकि आगे एक ऐसा option बताने वाला हूँ जो सायद आप पहले से ही नहीं जानते होंगे तो यहाँ पर सबसे पहले तो font पर क्लिक करके क्रतिदेव 010 को या हिंदी के जिस भी font में आप काम करते हैं उसे select कर लीजिए तो मैंने यहाँ पर क्रतिदेव 010 को select कर लिया है आप कोई और font भी ले सकते हैं font select करते ही आप देखेंगे कि उस font का पुरा चार्ड दिखाई देने लगा है इसे नीचे की तरफ scroll करने पर आपको उस font के बागी के characters भी दिखाई देने लगेंगे अब जिस भी character या अक्षर को आप insert करना चाहते हैं उसे select कर लीजिए इसके बाद insert बटन पर click कर दीजिए आप देखेंगे कि वह character insert हो चुका है मैंने जो अभी बड़ा वू insert किया था मैं इसे delete कर देता हूँ दोस्तों अब मैं बताने वाला हूँ एक ऐसा तरीका जिसमें इतनी मेहनत नहीं लगेगी और यह काम बहुत ही ज़्यादा आसानी से हो जाएगा तो इसके लिए एक बार फिर से key sequence alt is को प्रेस करके symbol dialogue box open कर लेते हैं अब जिस अक्षर की आपको बार बार जरुत होती है उस अक्षर को select कर लें तो मैं यहाँ पर आधेफ़ा को ले लेता हूँ इसके बाद नीचे दिये shortcut key के button पर click कर दें अब यहाँ पर press new shortcut की वाले field में आपको keyboard से वह shortcut की प्रेस कर देना है जो आप इस अक्षर के लिए assign करना चाहते हैं वेसे तो आप कोई भी shortcut की ले सकते हैं पर shortcut की assign करने से पहले मैं जो बता रहा हूँ उसे आप थोड़ा सा ध्यान से समझ लें समझाने के लिए यहाँ पर मैं keyboard से प्रेस कर देता हूँ control के साथ C आप देखेंगे कि यहाँ पर नीचे की तरफ currently assign to edit copy लिखा हुआ दिखाई दे रहा है इससे यह पता चलता है कि यह copy करने के shortcut की है और अगर आपने इसे assign कर दिया तो जब कभी भी copy करने के लिए control के साथ C प्रेस करेंगे तो selected item को copy करने के बजाए यह shortcut की हमारे द्वारा assign किये गए अक्षर को insert कर देगी तो यहाँ पर आपको AC shortcut की assign करना है जो पहले से किसी और command के लिए assign नहीं की गई हो control के बटन के साथ सामने था shortcut की इस पहले से ही assign की हुई होती है तो आप alt के साथ किसी shortcut की को ले सकते हैं तो पहले तो मैं back space प्रेस करके control के साथ C को हटा देता हूं और अब मैं यहाँ पर alt के साथ F प्रेस कर देता हूं आप देख सकते हैं कि currently assigned to में अब unassigned लिखा हुआ है इसका मतलब है कि यह shortcut की किसी और command के लिए assign नहीं की हुई है save changes इनको normal पर ही रखना है और नीचे की तरफ दिये assign के बटन पर क्लिक कर दें हमारे द्वारा दी गई shortcut की current keys में दिखाई देने लगी है इसका मतलब यह है कि यह shortcut की इस अक्षर के लिए assign हो चुकी है close पर क्लिक कर दें और इसके बाद एक बार और close पर क्लिक कर दें अब जब भी typing करते हुए आपको उस अक्षर की जरौत हो आप keyboard से अपने द्वारा दी गई shortcut की को प्रेस कर दें मैंने आधाफ़ा के लिए shortcut की alt के साथ f प्रेस कर दी है और आप देख सकते हैं कि आधाफ़ा insert हो चुका है आप एसे ही अपनी जरौत के अन्यक्षर हो के लिए भी अलग-अलग shortcut की ज़ असाइन कर सकते हैं मैंने एसे ही alt के साथ k कर के लिए alt के साथ t मिट्टी वाले ट के लिए और alt के साथ d मुद्दा वाले डबल द के लिए असाइन किये हुए हैं इनके अलावा आप चाहें तो उपयोग में आने वाले अन्यफोंट के सिंबोल के लिए भी shortcut की इसको असाइन कर सकते हैं जैसे कि मैंने टेली फोन के सिंबोल के लिए alt के साथ p को असाइन किया हुआ है दोस्तों इसी प्रकार से अगर आपको MS Word, MS Excel या टेली में काम करने में किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो रही हो तो आप नहीं संकोच कमेंट में लिखें आपकी समस्या के समाधान की पूरी कोशिस करूँगा वीडियो पसंद आये हो तो लाइक वाशेयर जरूर करें अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन पर भी टेप कर दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको तुरंत मिल सकें तो मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्स फॉर वाचिंग